आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि बॉटम ऑफ द beaker के नीचे एक मार्क बना दिया गया है और एक microscope से microscope से उसके ऊपर फोकस किया जाता है। अब microscope को जो है वो 1.5 सेंटीमीटर ऊपर किया जाता है। तो water water को कितने हाइट तक भरें ताकि अगेन फोकस हो जाए हमारा, और mu ऑफ water दिया है हमारा 4/3, यानी कि हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन को। ये हो गया हमारा beaker, इसमें हमारा पानी भरा हुआ है कुछ इस तरह। अब यहाँ पे एक डॉट है तो एक microscope से इस पे फोकस किया जाता है। अब microscope को जो है 1.5 सेंटीमीटर शिफ्ट कर दिया जाता है ऊपर। तो water की हाइट कितनी हो ताकि ये जो डॉट है ये एपरेंटली यहाँ पे दिखे, अस, लेकिन असल में तो यहाँ पर है, लेकिन water की वजह से, रिफ्रैक्शन की वजह से यहाँ पर दिखे, और ये जो डिस्टेंस हो हमारा 1.5 सेंटीमीटर हो ताकि वापस से microscope इसके ऊपर फोकस कर दे। यानी कि जो शिफ्ट है वो हमारा 1.5 सेंटीमीटर है। तो शिफ्ट हमारा 1.5 सेंटीमीटर है। अब हमें पता है शिफ्ट का फॉर्मूला होता है रिफ्रैक्शन से T into one minus one by mu. T की वैल्यू होगी जो ये हाइट होगा, यानी कि h into one minus one by mu, यानी कि one upon four by three, तो ये हो गया हमारा थ्री बाई फोर। तो इसकी वैल्यू, टोटल शिफ्ट की वैल्यू हमें पता है 1.5 सेंटीमीटर है। तो यहाँ से वन माइनस थ्री बाई फोर यानी कि वन बाई फोर, तो एच बाई फोर की वैल्यू 1.5 सेंटीमीटर है। तो यहाँ से एच की वैल्यू फोर इंटू वन पॉइंट फाइव यानी कि 6 सेंटीमीटर होगी। ये हमारा आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।